दोस्तों विकेट कीपर किसी भी टीम का वो खिलाड़ी होता है जो टीम के लिए सबसे अलग रोल प्ले करता है। तभी तो विकेट कीपर को पायलट भी कहा जाता है, क्योंकि विकेट कीपर कभी भी मैच पलटने का दम रखता है। फिर चाहे वो तेज स्टंपिंग करना हो या फिर छलांग लगाते हुए एक बेहतरीन कैच ही क्यों न पकड़ना हो, या फिर अपने ट्रिकी दिमाग से टीम को विकेट ही क्यों न दिलाना हो तो फिर विकेट कीपर का कोई जवाब नहीं। हालाँकि हर टीम में उतने Intelligent Wicket Keeper नहीं होते हैं, लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे विकेट कीपर हैं जिन्होंने अपनी स्किल के दम पर एक अलग ही नाम बनाया। फिर चाहे वो सबके चाहते धोनी हो या फिर एडम गिलक्रिस्ट। तो आज की वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे ही बेहतरीन विकेट कीपर के बारे में जानने वाले हैं, जिन्होंने अपने एक से बढ़कर एक कारनामों से दुनिया को हैरान कर दिया। वैसे आपका फेवरेट विकेट कीपर कौन सा है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिए। नंबर एक, महेंद्र सिंह धोनी। भाई ग्राउंड पर धोनी का दिमाग किस कदर चलता है, ये तो हमने कई बार देखा है। तभी तो टीम इंडिया ने वो मैच भी जीते हैं जो लगभग मैच हार चुकी थी। वहीं धोनी ने स्टंप के पीछे रहकर दुनिया की सबसे तेज स्टंपिंग भी की है तो एक से बढ़कर एक बेहतरीन कैच भी पकड़े हैं। इसीलिए तो एमएसडी को दुनिया का सबसे सफल विकेट कीपर कहा जाता है। यही नहीं, इन्हें दुनिया का सबसे सफल कप्तान भी माना जाता है। दोस्तों, इनके विकेट कीपिंग की सबसे खास बात तो यह है कि बैट्समैन हमेशा क्रीज छोड़ने से डरता है, क्योंकि बैट्समैन को अच्छे से पता है कि अगर उसने क्रीज छोड़ी तो उसे वापस अंदर जाने का मौका तक नहीं मिलेगा। खैर, ये तो धोनी की विकेट कीपिंग हो गई, लेकिन इसके अलावा दुनिया इन्हें एक अच्छे फिनिशर के तौर पर भी देखती है। इसीलिए आपने कई बार देखा होगा कि धोनी अपनी बैटिंग से सामने वाली टीम की धज्जियाँ उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। धोनी एक ऐसे विकेट कीपर हैं जो स्टंप के पीछे रहकर 700 से ज़्यादा बैट्समैन का शिकार कर चुके हैं। तभी तो इन्हें दुनिया के सबसे खतरनाक विकेट कीपर में शुमार किया जाता है। इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ में अगर आप धोनी के फ़ैन हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नंबर दो, एडम गिलक्रिस्ट। दोस्तों, दुनिया में शायद ही कोई cricket लवर होगा जो एडम को नहीं जानता होगा, क्योंकि ये खतरनाक विकेट कीपर होने के साथ साथ एक खतरनाक बैट्समैन भी हैं। तभी तो अगर ये स्ट्राइक पर होते हैं तो इनसे बॉलर डरते हैं और अगर स्टंप के पीछे होते हैं तो बैट्समैन क्रीज छोड़ने से डरता है। इसीलिए एडम एक ऐसा रिकॉर्ड अपने नाम पर रखते हैं जो किसी और विकेट कीपर के नाम पर नहीं है। और ये रिकॉर्ड ये है कि एडम ऑस्ट्रेलिया के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार तीन और 2007 के वर्ल्ड कप में 50 से ज़्यादा स्कोर करने वाले विकेट कीपर हैं। वहीं 2007 के वर्ल्ड कप में एक सौ उनचास रनों की शानदार पारी खेलकर श्रीलंका को हार की तरफ़ ढकेल दिया था। वहीं दोस्तों स्टंप के पीछे रहकर इन्होंने 905 बल्लेबाजों को पवेलियन जाने के लिए मजबूर कर दिया। यानी ये कह सकते हैं कि एडम बैटिंग और विकेट कीपिंग दोनों में माहिर थे। नंबर तीन, कुमार संगकारा। भाई, जब दुनिया के बेहतरीन विकेट कीपर की बात हो रही हो तो कुमार संगकारा को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ विकेट कीपिंग में भी अपने झंडे गाड़ चुके हैं। वहीं बैटिंग की बात की जाए तो ये रनों का भी ढेर लगा चुके हैं। यही वजह है कि ये सचिन के बाद दुनिया के दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाए। दोस्तों, इन्होंने जयवर्धने के साथ मिलकर बेहतरीन से बेहतरीन बॉलर्स को भी नहीं छोड़ा है। वहीं दुनिया के कुछ ऐसे बॉलर्स भी थे जो इनका सामना करने से भी डरते थे। इनके पास वो सभी स्किल्स थी जो एक बेहतरीन बैट्समैन के पास होनी चाहिए। वहीं विकेट कीपिंग की बात की जाए तो ये सामने वाली टीम के लिए हमेशा खतरनाक साबित हो जाया करते थे। इन्होंने स्टंप के पीछे रहकर सात सौ बैट्समैन का शिकार किया। इसके साथ साथ ये अपनी टीम की कप्तानी भी कर चुके हैं, इसीलिए तो दुनिया इन्हें आज भी याद करती है। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। नंबर चार, मार्क बाउचर। दोस्तों, मार्क बाउचर को याद रखने की कई वजह हैं, जैसे कि ये अपनी विकेट कीपिंग के साथ साथ तेज बैटिंग की वजह से भी विरोधी टीम के लिए खतरनाक हैं। वहीं अपनी विकेट कीपिंग की वजह से बैट्समैन को डरा कर रखते थे, इसीलिए तो स्टंप के पीछे इनके नाम पर नौ सौ निन्यानवे बैट्समैन का शिकार करने का रिकॉर्ड भी है, जो कि अब तक के सबसे ज्यादा है और साथ में इसे तोड़ना भी काफी मुश्किल काम है। और इसी नौ सौ निन्यानवे विकेट की वजह से इन्हें मिस्टर 999 भी कहा जाता है, इसीलिए तो इन्हें दुनिया के सबसे सफल विकेट कीपर की लिस्ट में रखा जाता है। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। नंबर पाँच, ब्रैड हैडिन। दोस्तों, ये खतरनाक बैट्समैन होने के साथ साथ एक खतरनाक विकेट कीपर भी हैं। वहीं स्टंप के पीछे कैच जाना मतलब बैट्समैन का आउट होना तय है, क्योंकि स्टंप के पीछे ये काफी एक्टिव हैं। हालांकि ब्रैड हैडिन को एडम गिलक्रिस्ट की जगह पर टीम में शामिल किया गया था, क्योंकि एडम जब चोटिल हो गए थे तब हैडिन को मौका मिला और फिर इन्होंने वो कर दिया और हैडिन ने टीम में वो जगह बनाई कि इन्हें दुनिया के खतरनाक विकेट कीपर में गिना जाता है। आपको क्या लगता है कि इन विकेट कीपर में सबसे ज्यादा खतरनाक विकेट कीपर कौन सा था? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ में ये भी बताइए कि आपका पसंदीदा विकेट कीपर कौन सा है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।